नमस्कार, Divy Home के माध्यम से मैं फाल्गुनी आज चर्चा करने वाली हूँ करवा चौथ के व्रत और विधि विधान की। इससे पहले कि हम चर्चा आगे बढ़ाएं, रोज की तरह आप मुझे कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। करवा चौथ के व्रत के विधि विधान को जानने से पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हम करवा चौथ के दिन चंद्र को अर्घ्य क्यों देते हैं। हिंदू सनातन धर्म के अनुसार पति और पत्नी का रिश्ता तन से ज़्यादा मन से जुड़ा हुआ है और चंद्रमा मन का कारक है। यदि करवा चौथ के दिन हम पूरे दिन निर्जला व्रत रख के chandrama ko arghya देते हैं तो चंद्रदेव हमारे सुखी दाम्पत्य जीवन के दाम्पत्य जीवन में खुशहाली का आशीर्वाद देते हैं। हमारा सुहाग में हमेशा सेहत उसकी अच्छी रहती है और दीर्घायु प्राप्त होता है। ये है करवा चौथ में चंद्र को अर्घ्य देने के पीछे का पूरा मतलब। आइए जानते हैं चरवा, करवा चौथ की पूरी विधि। लेकिन इससे पहले हम समझते हैं कि करवा चौथ का रेफरेंस हमें महाभारत में कैसे मिलता है। महाभारत काल में वनवास के दरमियान जब अर्जुन आ, किसी वजह से तप, तपश्चर्या करने गए, तब पीछे, पीछे से बाकी के पांडव और द्रौपदी के ऊपर वनवास में बहुत संकट आने लगे। ऐसे में द्रौपदी ने भगवान श्री कृष्ण की प्रार्थना की तो भगवान श्री कृष्ण ने उसे उपाय बताया कि चौथ आने वाली कार्तिक पूर्णिमा कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन यदि हम माता पार्वती और चंद्रदेव का की पूजा करते हैं तो तुम्हारे सारे पतियों को दीर्घायु होने का और तुम्हारा सौभाग्य अखंड रहने का वरदान तुम्हें प्राप्त होगा। तब से लेके आज तक हम भारतवर्ष में जो उत्तरी भारत है उसमें करवा चौथ का व्रत का पूरा विधान की परंपरा चली आ रही है। उस उत्तरी भाग में उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश आदि सारे प्रदेशों में करवा चौथ का व्रत सुहागिन पूरे धूमधाम से करती है और बड़े लगन और मन से करती है। आइए जानते हैं करवा चौथ के व्रत की विधि। करवा चौथ के दिन सुबह सूर्योदय से पहले उठना है। तब घर की जो बड़ी बुजुर्ग महिला है, जो घर में जो बुजुर्ग महिला है, नानी, दादी, सास या माता, वो बाकी की छोटी महिलाओं को सरगी देती है। सरगी का मतलब है एक ऐसे पके हुए पकवान की जिसके खाने से हमें पूरे दिन निर्जला व्रत करने की एनर्जी प्राप्त होती है। इसके बाद सूर्योदय होने से सारी महिलाएं हाथ में जल लेके संकल्प करती है और माता पार्वती से शक्ति मांगती है कि पूरे दिन निर्जला व्रत करने, करने से उसे एनर्जी बनी रहे।
शाम के समय शुभ मुहूर्त में सारी महिलाएं एक चौकी के ऊपर लाल कपड़ा बिछाकर पूरे शिव परिवार को उसमें आह्वान करती है, उसका फोटो लगाती है। बाजू में करवा का जो कैलेंडर है कि जिसमें करवा, चौथ माता, चंद्रमा आदि का चित्र है, उसका भी फोटो लगाती है और उसके पूरे विधि विधान के से सोलह उपचार से पूजा करती है। इसके साथ साथ चौकी की दोनों ओर करवा रखा जाता है। करवा यानी मिट्टी का एक ऐसा पात्र कि जिसमें जल भरकर हम अर्घ्य दे सकें, यानी कि इसके आगे टोटी रहती है। इसलिए एक साइड मिट्टी का कर, करवा रहता है कि जिसमें कच्चा दूध वाला जल भरा जाता है, तो दूसरी साइड पीतल या तांबे का करवा यानी कि घड़ा रहता है जिसमें सोलह श्रृंगार की वस्तुएं तथा भोग नैवेद्य में जो भोग लगाते हैं वो सारी स्वीट पकवान आदि रखा जाता है। करवा चौथ के दिन ये दोनों करवा के साथ साथ शिव परिवार और करवा माता, चौथ माता आदि की सोलह उपचार से पूजा करनी है। चारों ओर चार दीप प्रकट करना है तथा आठ पूरी वाली अठावरी जिसमें हलवा, पूरी और पूरे पके हुए पकवान रहते हैं उसका भोग लगाना है। सफ़ेद मेवे और दूध की मिठाई का भोग क्योंकि चंद्रदेव को भी लगाना है तो ये भी लगा सकते हैं। सफ़ेद और लाल फूल से पूजा करना है और माता पार्वती से अपने सौभाग्य की रक्षा और उसकी दीर्घायु की प्रार्थना करनी है। शाम के समय जब चंद्रोदय होता है तब जो मिट्टी का करवा की जिसमें जल भरा है उसमें उस जल से चंद्र को अर्घ्य देना है। इसके बाद ही हमें जल ग्रहण करना है। चंद्र को भी हम सोलह उपचार से पूजा करना है, उसको नैवेद्य लगाना है, आरती करना है और बाद में करवा चौथ की कथा सुनना अति आवश्यक है। तो ये हुई करवा चौथ के व्रत की पूरी विधि जो हम घर बैठे बैठे आसानी से कर सकते हैं। जो मेरे एनआरआई दर्शक है, जो, जो पंडित जी को घर पे नहीं बुला सकते, वो भी इस तरह से अपने घर बैठे बैठे इस विधि को कर सकते हैं। वैसे करवा चौथ की जो विधि है वो मोटे तौर पर इसी तरह से है, लेकिन प्रत्येक प्रदेश में प्रत्येक परिवार की परंपरा को फॉलो करते हुए महिलाएं उस परिवार के रीति रिवाज से विधि विधान से व्रत रखती है। लेकिन सारे परंपराओं का सार यही है कि उसके सौभाग्य की रक्षा हो, घर के सदस्यों को दीर्घायु मिले तथा पति को भी दीर्घायु प्राप्त हो। ये है करवा चौथ के व्रत की पूरी विधि। इसका वैज्ञानिक अनुसंधान यही है कि करवा चौथ जो शरद पूर्णिमा अभी गई, यानी कि शरद ऋतु का गमन और हेमंत ऋतु का आगमन ऋतु संधि में आता है। पूरे दिन यदि हम पेट खाली रखते हैं तो जो रोग प्रतिकारक शक्ति है वो बढ़ती है, रोगिष्ट जीवाणु हमारे शरीर पर हमला नहीं करते और पूरे साल के लिए हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा रहता है। ये है उसका वैज्ञानिक अनुसंधान। तो करवा चौथ के दिन माता पार्वती आप सबको अखंड सौभाग्यवती रखे, आप सबका घर में सुख समृद्धि और वैभव रखे। इसी शुभकामना के साथ जुड़े रहिए मेरे साथ। एक और वीडियो लेके मैं बस हाजिर होती हूँ आपके समक्ष। तब तक के लिए नमस्कार।